Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक पत्नी कब अपने पति से Maintenance की डिमांड कर सकती है और कब अपने पति से Maintenance नहीं ले सकती। क्या ऐसी पत्नी जो अपने पति से अलग होकर रह रही है, क्या ऐसी पत्नी भी अपने पति से Maintenance की डिमांड कर सकती है या फिर नहीं कर सकती? तो इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढेंगे हम आज के वीडियो में। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, हिंदू law में पति को बहुत सारे कर्तव्य दिए गए हैं और उसमें से एक सबसे बड़ा कर्तव्य तो यही है कि वो अपनी पत्नी का भरण पोषण करेगा। और पति का ये कर्तव्य किसी भी प्रॉपर्टी पर आधारित नहीं है, बल्कि ये उसके मैरिज करने के बाद उसके संबंधों पर डिपेंड होता है। ये किसी भी एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट से ना तो पैदा होता है और ना ही ख़त्म होता है। तो ऐसा कोई भी नहीं कर सकता कि किसी तरह का एग्रीमेंट बनवा लिया तो वो किसी, तो वो किसी भी तरह से Maintenance देने से बच जाएगा। चाहे पति दूसरा ही धर्म क्यों ना अपना ले, फिर भी वो Maintenance देने से नहीं बच सकता। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने जसवीर कौर सहगल वर्सेस जिला जज देहरादून एंड अनदर केस में ये निर्धारित किया था कि Hindu adoption and maintenance act 1956 के तहत पति का ये कर्तव्य है कि वो अपनी पत्नी का भरण पोषण करे। अगर उसके साथ कोई अविवाहित बच्चा है, चाहे वो बेटा हो या बेटी, उसका भरण पोषण करना भी पति की ही जिम्मेदारी होगी। तो चलिए अब फटाफट ये जान लेते हैं कि पत्नी कब भरण पोषण पाने की हकदार होती है। भरण पोषण पाने के लिए एक पत्नी को तीन शर्तों का पालन करना होता है। पहली शर्त उसकी ये है कि पत्नी की हैसियत उसे प्राप्त होनी चाहिए। Maintenance का दावा करने के लिए ये ज़रूरी है कि वो लीगली उस व्यक्ति की वाइफ होनी चाहिए, पति की शादी शून्य नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसी मैरिज है जो वॉइडेबल है, यानी कि शून्य करार दी जा सकती है, ऐसी पत्नी भी Maintenance पाने की हकदार होती है, क्योंकि ऐसी औरत भी पत्नी का दर्जा प्राप्त कर लेती है। और दूसरी शर्त वो है कि वो हिंदू होनी चाहिए। Maintenance पाने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि पत्नी हिंदू ही हो, उसने दूसरा कोई धर्म ना अपना लिया हो। अगर उसने अपना धर्म बदल लिया है तो वो Maintenance पाने की अधिकारी नहीं रह जाएगी। अगर उसके पक्ष में Maintenance की डिक्री पारित हो गई है, उसके बाद वो धर्म परिवर्तन कर लेती है, तो उस तिथि पर भरण पोषण उसका ख़त्म हो जाएगा जिस डेट को उसने अपना धर्म बदल लिया है।
अब आती है तीसरी शर्त पर, और तीसरी शर्त ये है कि पति के साथ वो रह रही हो। पति का भरण पोषण करने का दायित्व तभी खत्म हो जाता है जब उसकी पत्नी बिना उसकी सहमति से या उसे बिना बताए या बिना किसी लीगल कारण के अलग रहने लग जाती है। पर सेक्शन 18 क्लॉज 2 में कुछ ऐसे आधार बताए गए हैं जब वो पति से अलग रहकर भी भरण पोषण की डिमांड कर सकती है। तो चलिए कुछ उन आधारों के बारे में भी फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। तो अलग रहकर कब पत्नी अपने पति से Maintenance की डिमांड कर सकती है? हिंदू दत्तक ग्रहण और भरण पोषण अधिनियम के सेक्शन 18 क्लॉज 2 के अनुसार कुछ आधार हैं जो पत्नी पति से अलग रहते हुए भरण पोषण का दावा करती है। पहला है डिजर्सन यानी कि अभित्यजन। अगर पति पत्नी को बिना किसी उचित कारण या फिर बिना किसी सहमति के या जानबूझकर छोड़कर चला जाता है तो पत्नी इस आधार पर अलग रहकर भी अपने पति से Maintenance की डिमांड कर सकती है और उसे मिलता भी है। दूसरा है क्रुएल्टी। अगर पति ने पत्नी के साथ किसी भी तरह की निर्दयता दिखाई है, क्रुएल्टी दिखाई है, तो पत्नी पति से अलग रहकर अपनी जान की सुरक्षा के लिए अलग निवास करके अलग घर में रहकर वो अपने पति से Maintenance की डिमांड कर सकती है। तीसरा कारण आता है लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ रोग। पति को अगर कुष्ठ रोग हो गया है, उसके साथ रहने से पत्नी की जान को भी खतरा है, उसके साथ रहना मुश्किल हो गया है, तो पत्नी अलग रहकर अपने पति से Maintenance की डिमांड कर सकती है। चौथा कारण आता है बाइगेमी यानी कि दूसरा विवाह कर लेना। अगर पति ने उसकी मर्जी के खिलाफ या उसे तलाक दिए बिना दूसरी शादी कर ली है और हिंदू law में दूसरी शादी करना भी एक अपराध माना गया है, तो पत्नी ऐसी स्थिति में भी पति से अलग रहकर भरण पोषण की डिमांड कर सकती है। पांचवा कारण आता है पति का रखैल रख लेना। जिस घर में पत्नी रहती हो और पति उसी घर में एक दूसरी महिला को बिना शादी किए रख लेता है, यानी कि रखैल की तरह रख लेता है और पति पत्नी की तरह ही निवास करने लग जाता है, तो पत्नी अलग घर रहकर Maintenance की डिमांड अपने पति से कर सकती है। छठा कारण आता है धर्म परिवर्तन करना यानी कि कन्वर्जन। जब पति के द्वारा धर्म परिवर्तन कर लिया जाता है तो ऐसी कंडीशन में पत्नी को ये अधिकार मिल जाता है कि वो अलग जगह पर रहकर अपने पति से भरण पोषण यानी कि Maintenance की डिमांड कर सकती है। तो इस तरह से कुछ छह कारण हैं जिसकी वजह से एक पत्नी अलग रहकर भी अपने पति से भरण पोषण यानी कि Maintenance की डिमांड कर सकती है। अब बात करते हैं कि कोई भी पत्नी कब अपने पति से भरण पोषण की डिमांड नहीं कर सकती। तो ऐसी पत्नी जिसने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है वो पत्नी अपने पति से Maintenance की डिमांड नहीं कर सकती। दूसरा है व्यभिचारिणी। ऐसी पत्नी जिसका किसी और के साथ भी अफेयर है, ऐसी पत्नी भी Maintenance की डिमांड नहीं कर सकती। तीसरा कारण ये कि जब पत्नी बिना किसी उचित कारण से पति से अलग होकर रहने लग जाती है, उसके पास कोई लीगल कारण भी नहीं होता, ऐसी पत्नी भी अपने पति से Maintenance की डिमांड नहीं कर सकती।
तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया कि कौन सी पत्नी अपने पति से Maintenance की डिमांड नहीं कर सकती। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।